सदर में इंपायर टाकीज है जो केंट बोर्ट के अंतरगत है और ये विल्डिंग वर्षों पुराना है और जिर से हालात में था कभी भी गिर सकता था और गिरने से जनहानी की संभाव ना थी इसी को मत देना जर आज हम इसको हटानी के करवाई कर रहे हैं कितना पुराना है और ये केंट बोर्ड के ही अधिन है और ये करीब सौ साल से उपर की बिल्डिंग है और जरजाल हालात में एक बार गिर भी चुकी है पूर में अभी केंट बोर्ड के पतादिकारी आये हैं आपसे बाचीर कर रहे हैं और जनहानी और की सम्हानों को देखते हुए ये हम हटानी करवाई कर रहे हैं अगर इस एंपार सेने में का कुछ इतिहास है कि आप जांते हुँ बता पाएं इसकी दुनिया से लिग दुनिया से लिग लोग ये ऐसा पताया जा रहे है कि उनी सो चगुदा के आसपास इसका निर्माना हुआ था और स्वर्गी प्रेमनाजी द्वारा इसको बनवाए ज पर यहां हासा होते हुआ बच्चा हुआ हुआ है कई बार यह दिवाल गिल के दो-तीन आधी तो पहले ऑलिटी में मर भी चुके रुखसेवाले इसे प्रसासांसे लगता अख़़ों में आने के बाद प्रसासांस जागने के बाद इसको इस एंपर टाकिस मों किराया गया कि बच्चों के यहां पर बहुत सी एक्रत्य नित्य भी हुए हमारे पावब में कर दो और एक ऐसी टाकिस्ती के त्यास में बहुती सुन्दा टाकिस्ती जिसकी देख पाल इन शाश्य प्रसा जबर्वर्वास उन्हें नहीं किया ऐसे कई धरवार जालपुल में जो च्छत कि रस्त हो गया है विचारे प्रेम नाज जीचे तो उन्हें देखबाल करें इसके बाद सिर्क की यादे आज से मेरे खाले में एमपेर के नाम और प्रेम नाज का जोहत बड़ा लगा हुए जो आज उसकी त्यास में खत्म गया जा रहा है